जैम आता दि दोस्तों, कर्म बड़ा या भाग्या ये सवाल सधियों से चला आ रहा है, कुछ लोग कर्म के सृष्च होने की बात करते हैं, तो वही कुछ भाग्या के बलवान होने का दावा करते हैं, भाग्या और कर्म के इस प्रतिद्वंद का सही और सठीक उत्तर गीता मे और फिर गीता का एक शलोग भी जानेंगे जिसके बाद आपको पता लग जाएगा कि कर्म और भाग्य में इसे कौन बड़ा है चलिए जानते हैं कहानी एक जंगल के दोनों और अलग अलग राज्या का राज्य था और दोनों राज्यों के बीच मौजूद उस जंगल में एक संत निवास करते थे दोनों राजा उस संत को अपना गुरू मानते थे और उनका बड़ा आदर करते थे उस जंगल के बीचों बीच एक नदी बहती थी जो उन दोनों राज्यों का एक मात्र जल्स त्रोत थी जिसके चलते उस नदी को लेकर आए दिन दोनों राजाओं में विवाद होते रहते थे एक समय ऐसा आया जब दोनों राजाओं का विवाद इतना बढ़ गया के बाद युद्ध तक पहुँच गई युद्ध शुरू होने से पहले दोनों राजा संत का अशिरवाद लेना चाहते थे और इसलिए वहें एक की करके संत के डेरे में पहुँ जब पहला राजा संत के निकट पहुँचा तो संत बोले कि तुमारे भागे में जीत नहीं दिखती आगे ईश्वर की मरजी संत की यह बास सुनकर पहले तो राजा घबरा जाता है लेकिन फिर उसने थोड़ा विचार किया और फिर अपने सैना से बोला अगर हार ना ही है तो हम पूरी ताकस से लड़ेंगे और अपने परदर्शन को दूसरों के लिए महान उधारन बना देंगे जब दूसरा राजा आशिरवात लेने के लिए संत के पास पहुँचा तो उसे देखकर संत बोले इस समय भागे तुमारे पक्ष में लगता है आगे जैसा इश्व के हमारे पक्ष में है तो हमारे जीत होना तैय है अगले दिन जब युद्ध प्रारंब हुआ तो एक राजा की सेना यह सोचकर लड़ रही थी कि चाहे भाग्य में हार हो लेकिन हम अपने पून प्राक्रम से लड़ेंगे वहें दूसरी राजा की सेना सोच रही थी कि जीत तो हमारे भाग्य में है तो फिर घबराना कैसा युद्ध करते हुए दूसरे राजा के घोड़े की नाल निकल गई पर उन्होंने ध्यार नहीं दिया क्योंकि उनके मन में तो भाग्य के पक्ष में होने की बात घड कर गई थी उन्होंने सोचा जब भाग्य मेरे साथ है त संत को देखते ही दोनों राजा एक स्वार में प्रश्न कर बैठे कि गुरुजन आखिर भागय का लिखा कैसे बदल गया। संत मुस्कुराए और उत्तर देते हुए बोले हे राजन भागय नहीं बदला। वह अपनी जगास्तिर है परंतु आप लोग बदल गए। संत ने जीतने वाले राजा की और इशारा करा और बोले स्वयम को ही देखिये राजन संभवित हार के बारे में जानकर आपने दिन रात एक कर दिये। युद्ध की हर चीज का खयाल खुद रखने का फैसला किया। जबकि पहले आपकी योजना सेना पती के बल पर युद्ध लड़ने की थी। वहीं हारने वाले राजा की और देखकर संत बोले कि हे राजन आपने तो युद्ध जीतने से पहले ही उसका उत्सव बनाना शुरू कर दिया। यहां तक की अपने घोडे की नाल का भी खयाल नहीं रखा। सेना की रणनीती पर ध्यान देना तो दूर की बात है। और आखिरकार वह हो गया जो होना लिखा था। आप लोगों का भागे नहीं बदला। लेकिन जिनके भागे में जो लिखा था उन्होंने अपना व्यक्तित्व ही बदल दिया। अब आप ही बताईए ऐसी परिस्तिती में बिचारा भागे क्या करता। दोस्तों भागे लोहे के समान होता है। जहां कर्म का चुम्बक मवजूद हो वह उस और खीचा जाता है। भागे असल में हमारे कर्मों का ही प्रिणाम होता है। अनुकूल कर्म किये जाए तो भागे को अपनी और मोड़ा जा सकता है। लेकिन भागे के भरोसे बैठकर कर्मों से दूरी बना लेना पराजे दुख और परशानियों को आपकी और लेकर आता है। घीता में भी कर्म को लेकर यही संदेश दिया गया है। जिसमें शिरीकृष्ण कहते हैं तुमारे कर्मों पर तुमारा अधिकार है। लेकिन कर्म के फल पर तुम्हारा कोई अधिकार नहीं इसलिए फल के प्रती आसत्ते हुए बिना अपना कर्म करते रहो ये था कर्म और भागी को लेकर गीता खाग्यार इसी के साथ ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए अपने साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि निया नौटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुं सके धन्यवाद दोस्तों